हेलो एवरीवन, बच्चों कुछ ही दिनों में आपके periodic test 2 स्टार्ट होने वाले हैं, तो आपकी प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके लिए sample paper वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें कि हम हमारे सिलेबस से काफ़ी कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। बच्चों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियोज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि हमारा जो PT2 टेस्ट है उसका सिलेबस क्या है। तो हमारे PT2 में सिलेबस में 6 चैप्टर हैं। What if it finishes, a shelter so high, when the earth shook, blow hot blow cold, who will do this work, across the wall. तो बच्चों मैंने कोशिश की है कि sample paper 1 में काफ़ी कुछ क्वेश्चंस कवर कर लूँ, जो क्वेश्चन पीछे बच जाते हैं उसको हम sample paper 2 में करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस। हमारा जो पेपर है वो 3 पार्ट में डिवाइड है, observation and reporting, identification and classification and discovery of fact. जो हमारा पहला पार्ट है ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग, वो 10 नंबर का होता है। इसमें क्या होता है कि आपके सामने इमेज दे रखी होती है या फिर आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इमेज में क्या होता है, आपसे पूछ लेते हैं कि ये किसका नाम है या फिर इसका क्या कनेक्शन है या फिर सिचुएशन आपको क्या बता रही है। तो जब आपको चैप्टर अच्छे से याद होगा ना तो आप अच्छे से उस चीज़ को कर पाओगे। तो हम पहला क्वेश्चन पिक करते हैं, look at the picture and name the game. आपके सामने फ़ोटो दे रखी है, अच्छे से इसको देखो और बताओ कि इस गेम का नाम क्या है। आपके सामने 4 ऑप्शन है, football, volleyball, cricket and basketball. Right answer क्या होगा इसका? बास्केटबॉल। Question number 2, tick the instrument we blow air into to produce sound. आपके सामने 3 इंस्ट्रूमेंट दे रखे हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसको फूंक मारने से उसके अंदर से आवाज़ निकलती है। तो ऑप्शन क्या है हमारे सामने? Drums, B flute, C harmonium. देखो ड्रम्स को बजाने के लिए फूंक मारने की कोई ज़रूरत नहीं है, हारमोनियम को बजाने के लिए भी फूंक मारने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्लूट क्या होती है बच्चों, इसको बजाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, फूंक मारनी पड़ेगी, तभी फ्लूट में से आवाज़ आएगी। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? Flute. Question number 3, what is shown in the picture. आपको फोटो दे रखी है, आपसे पूछ रहे हैं कि इस फोटो में क्या दिखा रखा है। आपके सामने 3 ऑप्शन है, A ship, B house boat, C shikara. अब बच्चों ये आपको ध्यान होना चाहिए कि ये जो इमेज आपने कहाँ देखी थी, किस चैप्टर में देखी थी। जो हमारा चैप्टर है शेल्टर सो हाई, इसका जो पेज नंबर 128 है, आप अभी बुक खोल के देखिए, पेज नंबर 128 पे काफ़ी सारी इमेजेस दे रखी हैं, फ़ोटो दे रखी हैं। आप उनको अच्छे से पढ़िए और देखिए कि किस फोटो के बारे में क्या बताया गया है। तो बच्चों ये जो आंसर इसका क्या होगा, हाउस बोट है ये। Question number 4, look at the picture and name the instrument. आप फोटो को देखिए और बताइए कि इंस्ट्रूमेंट कौन सा है। ऑप्शन क्या है आपके सामने, flute, B drums, C guitar. Right answer क्या होगा इसका, drums. Question number 5, What does this picture show? आपको फोटो दिख रही है। अब इस फोटो में क्या कंडीशन है, आपको क्या पता चल रहा है इस फोटो को देख के? हमारे सामने चार ऑप्शन है, A earthquake, B flood, C drought, D forest fire. बच्चों अर्थक्वेक में क्या होता है? भूकंप की कंडीशन होती है, सारी बिल्डिंग्स टूट फूट जाती है। बी फ्लड में क्या होता है? बाढ़ आ जाती है। सी ड्राउट में क्या होता है? सूखा पड़ जाता है, अकाल हो जाता है, बारिश बिल्कुल नहीं होती। डी फॉरेस्ट फायर मतलब जंगलों में आग लग जाती है। तो आपको फोटो देखने से क्या पता चल रहा है, कौन सी कंडीशन है यहाँ पे? आंसर क्या होगा इसका? Flood. Question number six, a tent is made of. आपको फोटो में क्या दिख रहा है? टेंट दिख रहा है। अब आपसे पूछ रहे हैं कि जो टेंट है वो किससे बना है। आपके सामने तीन ऑप्शन है, A stones, B bricks, C canvas. Stone मतलब पत्थर, ब्रिक्स मतलब ईंटें और कैनवास मतलब बच्चों एक कपड़े होता है, एक फैब्रिक होता है जिससे कि टेंट बनता है। तो इसका आंसर क्या होगा? Canvas. Question number seven, tick the vehicle which does not run on petrol और डीजल। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपसे पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन सा व्हीकल है जिसमें कि जिसको चलाने के लिए पेट्रोल और डीजल की ज़रूरत नहीं होती है। आपके सामने क्या है option? Car, B bus, C bicycle, D tractor. तो बाईसाइकिल को चलाने के लिए बच्चों पेट्रोल और डीजल की ज़रूरत नहीं होती है। Question number eight, what is the advantage of using C N G over petrol? Petrol की जगह सी एन जी हम क्यों काम में ले रहे हैं? आपके सामने चार तीन ऑप्शन है, it gives out less smoke, B it gives more power, C it is freely available. अब ऑप्शंस का मतलब समझते हैं पहले कि ये क्या कह रहा है। It gives out less smoke मतलब जो सी एन जी है वो कम धुआं निकालती है। बी क्या कह रहा है? इट गिव्स मोर पावर, ज़्यादा पावर देती है। नहीं, ऐसा तो नहीं है। इट इज़ फ्रीली अवेलेबल मतलब सी एन जी जो है वो फ्री अवेलेबल है, मतलब पैसा नहीं लगता। बिल्कुल गलत बात। राइट आंसर क्या होगा? It gives out less smoke. जो हम सी एन जी यूज़ करते हैं बच्चों, इससे धुआं कम निकलता है, पॉल्यूशन कम फैलता है, इसलिए हम पेट्रोल की जगह सी एन जी को काम में लेते हैं। Question number nine, name the products obtain from petroleum. आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि पेट्रोलियम से कौन-कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं, या फिर आपसे क्वेश्चन इस तरह से पूछ सकता है कि पेट्रोलियम के बाय प्रोडक्ट कौन से हैं। तो बच्चों पहले क्वेश्चन को समझो कि वो पूछ क्या रहा है। पेट्रोलियम निकला, अब पेट्रोलियम जब क्लीन होने जा रहा है तो साथ में उसकी कुछ और चीज़ें निकलेंगी हमारे लिए, ठीक है। पेट्रोल अलग चीज़ है बच्चों, कंफ्यूज मत होना। सबसे पहले ज़मीन के नीचे से या पानी के नीचे से क्या निकाला जा रहा है? पेट्रोलियम निकाला जा रहा है। जब पेट्रोलियम रिफाइनरी में क्लीन होने जाता है तो फिर कौन-कौन सी चीज़ें निकलती हैं? एग्जाम्पल लेते हैं हम, जैसे petrol, diesel, coal tar, wax, kerosene, LPG etcetera. तो ये चीज़ें क्या हो गई बच्चों? पेट्रोलियम के प्रोडक्ट हो गए। Question number ten, write full form of LPG and CNG. LPG का फुल फॉर्म क्या होगा बच्चों? Liquefied petroleum gas and CNG का होगा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद कर लो।
हमारे पेपर का सेकंड पार्ट होता है आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन, जो कि पंद्रह नंबर का होता है। ये तो सैंपल क्वेश्चन दे रही हूँ मैं आपको, लेकिन एग्जाम में बच्चों आपको कोई पैराग्राफ दे सकते हैं, पैराग्राफ के अंदर से कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चन का ध्यान रखो। हम पहला क्वेश्चन लेते हैं, the rates of petrol and diesel in Delhi are given below, look at the table and answer the following questions. अब आपको एक टेबल दे रखी है जिसमें क्या है, पेट्रोल एंड डीजल की रेट दे रखी है दिल्ली के अंदर और उससे रिलेटेड आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सबसे पहले तो टेबल को अच्छे से पढ़ो, क्या क्या लिखा है इसमें। ऑयल कौन कौन से, petrol and diesel. Rate of one litre in 2008, petrol की रेट क्या थी पचास रुपये और डीजल की रेट कितनी थी थर्टी फाइव रुपये। Rate of one litre in 2011, अब पेट्रोल की रेट कितनी हो चुकी है सिक्सटी सिक्स रुपीज़ एंड डीजल की रेट क्या हो चुकी है फोर्टी वन रुपीज़। अब आपको टेबल अच्छे समझ में आ चुकी है। अब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। In three years the rate of petrol went up by, कितना बढ़ गई है अब तीन सालों में, 2008 में कितनी थी पचास रुपये और 2011 में कितनी हो चुकी है सिक्सटी सिक्स रुपये। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि तीन सालों में पेट्रोल की रेट कितनी बढ़ चुकी है। आंसर क्या होगा इसका, सोलह रुपये बढ़ चुकी है। सेकंड क्वेश्चन लेते हैं, in three years the rate of diesel increase by, अब डीजल की रेट बच्चों 2008 में कितनी है थर्टी फाइव रुपीज़ है और 2011 में कितनी हो चुकी है फोर्टी वन है। तो डीजल की रेट कितनी बढ़ी है छः रुपये बढ़ी है। थर्ड क्वेश्चन लेते हैं, dash was the difference in the rates of petrol and diesel in the year 2008। अब 2000 की रेट्स देखो, पेट्रोल की रेट कितनी है पचास रुपये, डीजल की रेट कितनी है थर्टी फाइव रुपीज़। आपसे पूछ रहे हैं कि इन दोनों की रेट्स में क्या डिफरेंस है। तो बच्चों डीजल जो है वो पेट्रोल से सस्ता है, तो इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है पंद्रह रुपये का डिफरेंस है। अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, dash is the difference in the rates of petrol and diesel in the year 2011। पहले तो हमसे किसका पूछा था 2008 का, अब हमसे पूछ रहे हैं कि जो 2011 की रेट्स हैं उसमें पेट्रोल और डीजल की रेट्स में क्या डिफरेंस है। तो अब बच्चों क्या हो चुका है, महंगाई आ चुकी है, अब जो है इनकी कॉस्ट बढ़ चुकी है, तो अब इनका डिफरेंस क्या होगा। अभी पेट्रोल कितना है 2011 में सिक्सटी सिक्स रुपी और डीजल कितना है फोर्टी वन रुपीज़, तो इनका गैप कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो मतलब अब पहले कितना था पंद्रह रुपये था, अब कितना हो चुका है पच्चीस रुपये हो चुका है। मतलब धीरे धीरे ये जो ऑयल है इनकी रेट्स बढ़ती जा रही है। Question number two, choose the correct answer to fill the blanks. आपके सामने फिल द ब्लैंक्स हैं और उनको फिल करने के लिए यहाँ पे कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, आप सही से अच्छे से पढ़ो उसको और देखिए यहाँ पे क्या आएगा। A, on 26 January 2001 an earthquake occurred in the Kutch area of dash. तो इसमें बच्चों चार वर्ड दे रखे हैं, floods, drought, Gujarat and famine. तो यहाँ पे क्या आएगा कि जो 26 जनवरी 2001 है वहाँ पे कहाँ पे भूकंप आया था, गुजरात में आया था। B, If there is no rain crops can fail and there can be a, क्या कंडीशन होगी बच्चों वो? देखो पहले तो कंडीशन समझो कि क्या डिफरेंस है। फ्लड्स का मतलब होता है बाढ़ का आना, ड्राउट मतलब होता है सूखा पड़ना, बिल्कुल बारिश नहीं होती तो क्या हो जाता है, सूखा पड़ जाता है, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ड्राउट कहते हैं। फेमिन का मतलब क्या होता है, अकाल का पड़ना। अकाल और बच्चों सूखे में क्या डिफरेंस है? सूखा मतलब बारिश का नहीं होना, और फेमाइन में क्या होता है बच्चों, अकाल में क्या होता है कि एकदम खाने की बहुत ही ज़्यादा कमी हो जाती है, खाने की और पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। वर्ड्स आपको समझ में आ चुके हैं। अब इसका आंसर बताओ। If there is no rain crops can fail and there can be a drought. Answer क्या होगा इसका? Drought. Shortage of water and food can result in famine. Excessive rainfall can lead to floods. बहुत ज़्यादा बारिश होती है क्या हो जाता है, बाढ़ आ जाती है। तो ये आपके आंसर्स हो चुके हैं इसमें। Question number three, define these. A rebo. What is rebo? Rebo क्या होता है? Answer, rebo is a big tent which protects Changpas from extreme cold environment. Rebo क्या होते हैं? रिबो बहुत बड़े बड़े टेंट होते हैं जो चंगपा को एक्सट्रीम ठंड से बचाते हैं। What is lekha? Lekha, it is the place where the Changpas keep their sheep and goats. The walls of lekha are made of made up of stones. अब लेखा क्या होती है? लेखा एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर चंगपा जो जाति है वो लोग अपने शीप और गोट्स को उसमें रखते हैं। और लेखा की दीवार किससे बनी होती है? स्टोन से बनी होती है। Question number four, expand the following. आपको यहाँ पे एब्रीवेशन दे रखे हैं, आपको उनको एक्सपेंड करना है। तो आईपीएल का फुल फॉर्म क्या होगा? Indian Premier League. BCCI का क्या होगा? Board of control for cricket in India. ICC का क्या होगा? International cricket council. हमारा जो पेपर है उसका थर्ड पार्ट है डिस्कवरी ऑफ फैक्ट, जो कि पंद्रह नंबर का होता है। इसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं, name the following any three natural disaster. बच्चों नेचुरल डिजास्टर क्या होती है? वो आपदाएं, वो घटनाएं जो नेचर में अपने आप होती है, जिसमें हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होता, तो वो नेचुरल डिजास्टर होती है। यहाँ पर आपसे पूछा है तीन नेचुरल डिजास्टर बताओ, तो कौन कौन सी होगी? Earthquake, volcano and flood. B हमसे पूछ रहा है any four things needed by those people affected by earthquake. जो लोग अर्थक्वेक से अफेक्टेड हो जाते हैं उनको क्या कोई चार चीज़ें बताओ, उनको क्या क्या चाहिए होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मेडिसिन, क्लोथ्स, फूड, शेल्टर। बच्चों कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी डिजास्टर होता है तो लोगों को प्रॉब्लम तो होती है, तो जो लोग प्रॉब्लम में उनको क्या क्या चाहिए चीज़ें होती है वो है medicine, clothes, food, shelter etcetera. Question number two, name the states in which the given hill stations are situated. बच्चों हिल स्टेशन क्या होते हैं? पहाड़ी एरिया होता है जो काफ़ी फेमस होते हैं, काफ़ी ठंड होती है, घूमने में काफ़ी मज़ा आता है। तो यहाँ पर कुछ आपको फेमस हिल स्टेशन बता रखे हैं, आपको बताना है कि वो किस स्टेट में। मनाली कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। मसूरी कहाँ पर है? उत्तराखंड में। दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल में। शिलोंग मेघालय में। Question number three, answer the following. A, how do you cool some food when it is too hot. अगर खाना बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप उसको ठंडा कैसे करोगे?
Answer, when food is too hot we cool it in following ways. अगर खाना बहुत ज़्यादा ठंडा है तो हम कुछ तरीकों से खाने को ठंडा कर सकते हैं। A blowing air with mouth, हम फूंक मार के उसको ठंडा कर सकते हैं। B pouring it in broader vessel, बड़े बर्तन में उसको डाल के ठंडा कर सकते हैं। C leaving it it under the fan for some time, कुछ देर पंखे के नीचे छोड़ेंगे खाना ऐसे ही ठंडा हो जाएगा। तो ये तरीके हैं जिनसे हम खाने को ठंडा कर सकते हैं। B what is an earthquake, earthquake क्या होता है? Answer, earthquakes are the shaking, rolling और sudden shock of the earth surface. Earthquake क्या होता है बच्चों? जो हमारी अर्थ सरफेस है, जो ज़मीन है, उसमें एकदम से झटके लगना, एकदम से हिलना उसका, उसे क्या कहते हैं हम? अर्थक्वेक कहते हैं। Question C, travellers find it difficult to breathe at places like Changthang, why? बच्चों चंगथंग जो जगह है वो लद्दाख साइड में है, काफ़ी ऊंची है, काफ़ी हाइट में है। तो हमसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि जो ट्रैवलर्स हैं, जो घूमने जाते हैं, वो इतनी ऊंचाई वाली जगह पे उनको सांस लेने में दिक्कत क्यों होती है? आंसर क्या होगा इसका? Changthang is situated at high altitudes and the air at high altitudes is very thin. This is why travellers feel difficult to breathe at Changthang. अब ये आंसर क्या बता रहा है कि जो चंगथंग है बहुत ही हाइट पे है, तो बच्चों जैसे जैसे हम हाइट पे जाएंगे, ऊंचाई पे जाएंगे, तो क्या होता है कि जो एयर है वो कम होती जाती है। जब एयर कम होगी सांस लेने में दिक्कत होगी, इसीलिए कहा जाता है कि जो ट्रैवलर्स हैं उनको चंगथंग जैसी जगहों पे सांस लेने में दिक्कत होती है। हम एग्जाम्पल लेते हैं हिमालय की। जब हम हिमालय पे जाएंगे ना तो बच्चों हमको ऑक्सीजन सिलेंडर साथ में ले जाना पड़ेगा, क्योंकि जो हिमालय है उसकी हाइट बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर एयर जो है बहुत ही कम है, इसलिए जब हम हाइट पे जाते हैं तो हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। Question D, why do we blow on hot potatoes? जो गर्म पोटैटो है उसको आप, आप फूक क्यों मारते हो? आंसर क्या होगा? We blow on hot potatoes to make it cool to eat. हम उन पे फूक इसलिए मारते हैं ताकि वो ठंडे हो जाएं और हम उसको खा सकें। E, every person should do every kind of work, who said this word? किसने कहा है कि हर इंसान को हर टाइप का काम करना चाहिए? आप सभी को पता है इसका आंसर क्या होगा, Mahatma Gandhi ji. Question number four, what should one do in case of earthquake? जब भूकंप के झटके आए, भूकंप आए, तो आपको क्या करना चाहिए, किस तरह से अपने आप को बचाना चाहिए? Answer, following thing should be done in case of earthquake. क्या करना चाहिए आपको? Drop down and take cover under desk और टेबल। टेबल या फिर डेस्क के नीचे छुप जाओ। सेकंड क्या कर सकते हो आप? Stay inside until the shaking stop and it is safe to exit. देखो जब भूकंप के झटके आ रहे हैं ना, तब आपको इधर उधर भागना नहीं चाहिए। अगर आप अंदर हो तो अपने आप को अंदर रखो, जब बाहर सेफ फील हो जाए तो आप बाहर जा सकते हो, लेकिन जब भूकंप के झटके आ रहे हैं तब आप इधर उधर ना हिले। थर्ड क्या कर सकते हैं हम? Stay away from book cases and other furniture that can fall on you.
जो हमारी बुक के रैक्स हैं, दूसरा फर्नीचर है, उससे दूर रहे ताकि अगर झटके आ रहे हैं तो वो आप पर ना गिरें, आप उन सबसे थोड़ा सा दूर रहें। अगला हम क्या कर सकते हैं, if you are in bed hold on and stay there. अगर आप बेड पे हो, सो रहे हो, तो आपको इधर तो भागने की ज़रूरत नहीं है, बेड को अच्छे से पकड़ लो और वहीं पर रहो। तो इन तरीकों से आप अपने आप को बचा सकते हो जब अर्थक्वेक की कंडीशन होती है। तो बच्चों आज हमने sample paper वन किया है पीरियोडिक टेस्ट के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.